किचन विज ब्लोग में आपका बहुत बहुत स्वागत है मैं बिल्कुल ही आज न्यू रेसिपी आप रोभू के लिए लेकर के आई हूँ जो कि आज अपनी कीचन में बनाने जा रही हूँ तो किस तरीके से बनाई हूँ जो कि बहुत ही जूसी और स्पैसी बनी है और बहुत ही जूस पूरा बिल्कुल अंदर तर है देखिए तो इस तरीके से जरूर बनाई है और खाईए अपने फ्रेंड्स रिरेटी पे साथ और वीडियो पसंद आए तो लाइक सेर कीजिए तो पर बनाना स्टार्ट करते हैं सोय मेंचूरियन की रेषिपी लिए एक कप हमने सोय बीन लिया है छोटे साइज कर लिए हूँ आप जो भी साइज कर लेना चाय पसंद आण डाल सकते हैं बड़ा साइज भी एक कप सोय कप पानी डालेंगे जिस कटोरी से नाप लेंगे उसी कटोरी का नाप रखेंगे perfect, 2 cup and 3 cup, 3 कटोरी पानी डालेंगे, सारे सोया चंग्स को इसमें डाल देंगे पानी में, पानी आप अपने हिसाब से लीजिएगा, कम या ज्यादा कर सकते हैं, जितना सोया बडी लीजिएगा, उसका triple पानी लीजिएगा, 1 cup सोया बडी तो 3 cup पान डालना है, इसी के साथ इसमें कोई flavor नहीं होता है, तो flavor लाने के लिए डालेंगे, सबसे पहले नमक, 1 spoon, अधरक गार्लिक का पेस्ट, 1 spoon, बेनिगर, 1 spoon, इससे बहुत ही flavor अच्छा आएगा, इस तरीके से जरूर बनाईएगा, 1 spoon, चीनी, रेट चिली सॉस, 1 spoon, और थोड़ा सा डंठल, धनिया पता का डंठल, इससे की flavor बहुत ही अच्छा आएगा, क्योंकि सोया चंग्स में कोई भी flavor अपना नहीं होता है, इसलिए flavor के लिए जरूर डालिएगा, गैस को full flame पे रखते हुए, इसको पुड़ा पकाना है, और इसको cover नहीं करना, इसी तरह से चलाते हुए, जब तो इसका पुड़ा पानी सोख न ले, इसको बिल्कुल फेगना नहीं है, पानी को सारा flavor ताकि सोया बड़ी में अमारा आज है, तो इसको पुड़े full flame पे रख करके boil करना है, सारा पानी देखिए, इसी में soft हो गया है, पुड़ा अच्छे तरह से सोया बीन, पुड़ा पानी को कर लिया है अपने अंदर, इसको इस तरह से बनाईएगा, और इसको पुड़ा ही open करके boil करना है, बिल्कुल cover नहीं करना ह ताकि इसमें सारा flavor इसी में रज़ा और पानी बिल्कुल फेकना नहीं है, भाप में आधा पानी उड़ जाता है, और ऐसे ही पुरा सुख जाता है, देखिए किस तरीके से सारा पानी सुख चुका है, इसको एक ball में transfer कर लेंगे हम लोग, ठंड़ा होने के लिए, देखिए बिल्कुल ही अच्छी तरीके से ठंड़ा हो चुका है, और इसका flavor देखिए किस तरीके से इसमें पुरा आया है, हर सोय बड़ी के अंदर में और देखिए किस तरीके से फूल गया है, अपर अंदर तक का इसका gravy देखिए हाफ टेबल स्पून ब्लैक पेपर पॉडर, जिससे की flavor बहुत ही अच्छा हैगा, कॉर्ण स्टार्च, कॉर्ण फ्लोर, फोर टेबल स्पून, मैदा, सभी को अच्छे से mix करेंगे, अच्छी तरीके से coated कर देंगे सभी पे, फोर इस्पून मैदा भी डालेंगे, वन इस्पून और लगेगा, अगर गीला थोड़ा हलका भी लगे तो पानी डालेंगे, सोडी मैदा डाल दीजिएगा, और सभी को mix कर देंगे, ये देखिए सा अच्छे से mix हो चुका है, सारा हमारा बरियान तरीके से mix हो चुका है, चलिए इसको fry करते हैं, एक कराही में oil ले लेंगे, इसको बिल्कुल heat कर दीजिएगा अच्छे से, और एक एक चंस को लेकर के डालेंगे, सोया चंस को इस तरीके से जितना एक बार में आएगा, उतना ही डालेंगे, और डालते ही तो रच चलाईएगा, इसको थोड़ा सा अंदर से fry होने देंगे, उसके बार चलाईगे ने तो एक दूसरे में चिपगने का डर रहेगा, तो ये देखिए थोड़ी देर के लिए हमारा हो चु आप डालना है, सारे देखिए फ्राइब हो चुके हैं अच्छे से, और किस तर से कलर आ गया है ब्राउन कलर का, सारे को निकाल लेंगे को आप टालना है, सारे का संटी देखिए फ़े देखिए भी देखिए ये देखिए बालना है, सबस्क्राइब क की देखिए झाल झाल बहुत ही क्रंची बन करके त्यार हुआ है अब नेक्स स्टेप में हम लोग कराही ले लिजेगा उसमें हलका सा ओयल डालेंगे ओयल को पुड़ा हर तरफ से फैला देंगे ताकि पूड़ा में कोटेट हो जाए ओयल का और देखिए कितना ही गरम हो जाना चाहिए ओयल और फूल फ्लेम पर ही सारा कुछ हम लोग बनाएंगे तो इसमें अब डालेंगे लहसुन का छोटे-छोटे टुग्रों में कट कर लिया है लहसुन बहुत ही इसमें फ्लेवर डालेगा और बहुत ही तेस्टी बनेगा इस तरीके से लैसुन को प्योग जरूर करेंगे लैसुन देखिए फ्राय हो चुका है ज्यादा फ्राय नहीं करना है इसी के साथ एक का टोड़ी प्याज दो बड़ी साइज के प्याज को हम लोगों ने इस तरीके से कट कर लिया है आप अपने हिसाब से कुएंटिटी रख सकते हैं कम जादा कर सकते हैं एक बड़ा सिमला मिर्च इसी तरह से चोकोर उसको भी कट कर लेंगे दोनों को थोड़ा सा फ्राय कर ले रहे हैं सभी को द इसी के साथ ग्रीन चिली आप अपने हिसाब से डालिएगा थोड़ा सा ओनियन इस्प्रिंग ओनियन का जो वाइट पार्ट होता है वो डालेंगे सभी को चलाते हुए तरह भून लेंगे सभी को देखिए भून लिये हैं थोड़ी देर के लिए ज़्यादा नीग फ्राय करना है अब इसी के साथ फ्रमसाला एड़ करेंगे वन इस्पून चीनी ब्लैक पेपर वन फोर्ट इस्पून इसी के साथ नमक भी आड़ कर देंगे नमक अपने टेस्ट के एकॉर्डिंग डालेगा क्योंकि हमने मैंचूरियन में भी नमक डाला है इसलिए ग्रेवी में नमक अपने हिसाब से डालेगा सभी को भून लेते हैं सभी को आपने भून लिया है इसी के साथ वन इस्पून बेनिगर वन इस्पून सोया सॉस रेड चिल्ली सॉस वन इस्पून टेमेटो केचाप वन इस्पून सभी को घून लेते हैं सभी को अच्छे तरीके से देखें मिक्स कर देंगे ये टू इस्पून कॉर्ण फ्लोर लेंगे इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसका गोल तयार कर लेंगे देखें अच्छी तरीके से सारे को गोल दीजिएगा अब इसमें हम लोग डाल देंगे हाप डालेंगे, हाप डाल करके मिक्स कर लेंगे इसे के साथ थोड़ा पानी एड़ करेंगे, पानी आप अपने हिसाब से एड़ करिए कि जितना ग्रेवी रखना चाहते हैं, और मेंचुडियां में तो ज्यादा ग्रेवी अच्छा भी नहीं लगता है, यह जो कौन इस्टास हमारा बचा होगा है, उसको भी घोल के अच्छ सभी को इसमें डालेंगे, सभी को मिक्स कर दे रहे हैं, अच्छे से, सभी को अच्छे से मिक्स कर देंगे, देखें बिल्कुल पूरा एदम जूसी बन करके तयार होगा है, च्वासा धन्या पता से गार्निशिंग इसको भी मिक्स कर दे रहे हैं, देखें सोया मेंचुरियन बन करके तयार हो चुका है, बहुत ही जूसी, स्पाइसी, इस तरीके से जरूर बनाईएगा, देखें किस तरह से जूसी है पूरा, पूरा जूसी और ग्रेवी है, और वीडियो पसंद आए फ्रेंड्स तो लाइ आइक से जरूर कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स लिएटिव के साथ, जो हमारे चैनल पर न्यू है अभी तक सस्क्राइब नहीं किया है, साथी सस्क्राइब कीजिए, साथी बेल आइकन को दवाना बिल्कुल मत भूलिए, और ताकि न्यू न्यू वीडियो की लिंक जो है, और इस तरीके से आपनों देखिए और नए नए रेसिपी का आनंद लीजिए, तो देखिए कितना जूसी है, और जो सोयाबीन है बहुत ही अच्छे तरीके से पका हुआ है, देखिए, उपर से क्रिस्पी और अंदर से बिल्कुल सौप्ट है, देखिए किसना सौप्ट ब झाल झाल झाल